हेलो दोस्तों, आज देखेंगे लोको में जो तीन तरह का पावर सर्किट होता है। एक होता है फीडिंग पावर सर्किट, दूसरा ऑक्सिलरी पावर सर्किट एंड तीसरा ट्रैक्शन पावर सर्किट। तो आज के फीडिंग पावर सर्किट के बारे में जान लेंगे। तो फीडिंग पावर सर्किट में कैसे पावर सप्लाई ओ एच ई से ट्रांसफार्मर तक जाता है, ऐसे उसके ही बोलता है फीडिंग पावर सर्किट। तो लोको का ऊपर जो O H E contact wire है उसके पच्चीस के we power supply दिया रहता है। उससे पावर सप्लाई लेने के लिए लोको का ऊपर में दो पेंटोग्राफ रहता है, इसको बोलता है P T one pantograph number one and P T two मतलब पेंटोग्राफ नंबर टू। एक चीज़ याद रखिए, जब लोको में एक पेंटो राइज होके कॉन्टैक्ट वायर के टच करेगा तो दूसरा पेंटो जो लोअर रहेगा उसी में भी करंट सप्लाई रहेगा, क्योंकि एक ही रूप बार से वो कनेक्ट रहता है हमेशा। तो हमेशा करंट सप्लाई किन दोनों पेंटोग्राफ में भी रहेगा और हमेशा एक ही पेंटो कॉन्टैक्ट वायर के साथ टच होके रहेगा। तो यहाँ पे देखिए पेंटोग्राफ वन जो है वो ओ एच ई के साथ टच है, तो इसीलिए उसका जो ओ एच ई के पच्चीस के we power supply उसको मिलेगा। और उसको मिलने के बाद वो एच पी टी वन करके एक लिखा है। तो एच पी टी वन क्या है ना, एक लिंक स्विच है। ये लिंक स्विच क्या करता है, जब कोई पेंटोग्राफ ख़राब हो जाए वो डिफेक्ट हो जाए, ठीक है, टूट गया मान लीजिए, तो उसको आइसोलेट करने के लिए ये एच पी टी को दिया जाता है। तो एच पी टी को लिंक स्विच कहलाता है। तो इसको खोल देने से इस पेंटो आइसोलेट हो जाता है। मान लीजिए पेंटोग्राफ टू ख़राब हो गया, बट पेंटोग्राफ वन से पावर सप्लाई जो मिलेगा वो पेंटोग्राफ टू तक जाएगा, बट पेंटोग्राफ टू को हमको आइसोलेट करना पड़ेगा क्योंकि वो डिफेक्टिव है, इसीलिए वो एच पी टी टू जो लिंक स्विच है उसको खोल देना होगा। तो खोल देने से क्या होगा, पेंटोग्राफ वन से पावर सप्लाई यहाँ तक आएगा बट इसके आगे तक नहीं जाएगा। तो यही काम है एच पी टी का, जो क्या लिंक स्विच है। तो उसके बाद देखिए रूप बार दिया हुआ है, ये रूप बार से पावर सप्लाई लोको के ऊपर से आएगा एंड डी जे तक आएगा ये रूप बार से। तो रूप बार से डी जे तक आया है। और डी जे अब क्या है, ये डी जे ओपन अवस्था है। तो ओपन अवस्था को क्लोज करने के लिए डी जे के न्यूमेटिक सप्लाई दिया जाता है। तो न्यूमेटिक प्रेशर से वो डी जे क्लोज होता है। तो डी जे क्या है, डी जे एक हाई वोल्टेज सर्किट ब्रेकर है, जिसको वी सी बी भी बोलता है, V C B vacuum circuit breaker, जो कि ना एक स्विच जैसा काम करता है। तो जब क्लोज होता है तो उसका पावर सप्लाई जाता है एच टी केबल में, एक एच टी केबल है। उसके आगे देखिए एक ई टी वन करके लिखा है ना, ये ई टी वन क्या है, सर्ज एरेस्टर नंबर वन।
जब कोई बिजली कड़कता है तो यहाँ पे क्या होता है, लोको से जो रूप बार है वहाँ पे हाई वोल्टेज चला आता है। तो हाई वोल्टेज जाने से क्या होगा, लोको में खराबी आ जाएगा। तो खराबी आ जाने से लोको डिफेक्ट हो जाएगा, जल जा सकता है। इसीलिए वो ई टी वन दिया रहता है, उसका कुछ गैप रहता है, ठीक है। वो गैप हाई वोल्टेज आ जाने से वो गैप क्या होगा, दोनों वेल्ड हो जाएगा। वेल्ड हो जाने से उसका जो ग्राउंडिंग के साथ टच होता है, यहाँ पे देखिए लोको के बॉडी में वो ग्राउंड करके रखता है। तो जो हाई वोल्टेज आया है वो इससे जाते हुए लोको के अंदर से ग्राउंड होके वो नीचे चला जाएगा। इसी तरह से एच टी टू भी दिया है, E T two sorry E T two दिया रहता है। तो ई टी टू क्या है, डी जे के बाद में कोई डी जे क्लोज होना होने के बाद कोई सर्ज अरेस्टर आया तो हाई वोल्टेज आने से वो ई टी टू के माध्यम से लोको के ग्राउंड कर देगा, ठीक है। तो डीजे डीजे हो गया। डीजे के साथ देखिए एक एच ओ एम है। एच ओ एम क्या है ना, लोको का ग्राउंडिंग करने के लिए एक स्विच दिया रहता है, लोको का रूप में ही लगा रहता है। तो ये H O M conventional loco में जेड पी टी की से एंड थ्री फेज लोको में आई जी थर्टी एट की से ऑपरेट करता है। तो ये की से ऑपरेट करने से क्या होगा, देखिए इसका इंटरलॉक यहाँ से कनेक्ट होगा और इसका इंटरलॉक यहाँ पे कनेक्ट होगा, और इसका जो इस तरफ का सिरा है वो लोको का फ्रेम से होके लोको व्हील में होके लोको का अर्थ के साथ जुड़ा रहता है, ठीक है। तो ग्राउंड कर देगा लोको का। तो इसका ज़रूरत क्या पड़ा, लोको को आइसोलेट करने के लिए, ग्राउंड करने के लिए। कोई मान लीजिए लोको का रूप में कोई ख़राब हो गया, जैसे बोल रहे थे पेंटोग्राफ टूट गया, तो पेंटोग्राफ का टूटने के बाद जो एच पी टी स्विच को हम लोग ऑपरेट करेगा तो उसके चढ़ने से पहले, लोको रूप में चढ़ने से पहले हम लोग का एच ओ एम ऑपरेट करना होगा। और H T two compartment, H T one, H T three जो एच टी कंपार्टमेंट होता है लोको में, उसके अंदर जाने से पहले भी हम लोग को एच ओ एम ऑपरेट करना होगा। तो इसके लिए loco grounding switch H O M दिया रहता है। और जो H T cable, H T cable के बीच में D J and H T cable के बीच में एक रिले है Q L M. Q L M क्या है ना, फीडिंग पावर सर्किट का ओवर करंट रिले है। ये नॉर्मली क्या होता है, डी एनर्जाइज में रहता है, ठीक है। जब पावर सप्लाई यहाँ पे पच्चीस आ रहा है तो ये डी एनर्जाइज में रहेगा। जब किसी कारण से इस सप्लाई में ओवर करंट हो जाता है, करंट सप्लाई ज़्यादा हो जाता है, तब एक क्यू एल एम एनर्जाइज होके इसका जो इंटरलॉक डीजे सर्किट में है वो खुल जाता है। तो खुल जाने से क्या होगा, डीजे भी खुल जाता है। तो डीजे अब खुल जाने से क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ तक आ जाएगा बट इसके आगे नहीं जाएगा। तो इसका यही यूज़ है, ठीक है। तो क्यू एल एम ये पूछता है जो क्यू एल एम का लोकेशन बताइए। तो क्यू एल एम का दो तरह का लोकेशन है, एक इलेक्ट्रिकल लोकेशन, इलेक्ट्रिकल लोकेशन क्या होगा, रिले पैनल में होगा, और फिजिकल लोकेशन बोलेगा तो क्या होगा, वो D J and H T cable के बीच में होगा, ठीक है। तो एच टी केबल जो आया एच टी टू कंपार्टमेंट से होते हुए वो ट्रांसफार्मर जाएगा।
वो ट्रांसफार्मर लोको में कहाँ रहता है? ट्रांसफार्मर लोको का अंडर फ्रेम में रहता है। तो उसका जो ए थर्टी थ्री बुशिंग है उसके साथ एच टी केबल जुड़ जाएगा और ए जीरो जो है वो ए जीरो ग्राउंड कर देगा, अर्थिंग से मिलके ये मेन वाइंडिंग में पावर सप्लाई आएगा। तो देखिए ये जो येलो मार्क किया है ना वो ट्रांसफार्मर का अंदर रहता है, अंडर फ्रेम में। ये कॉइल को बोलते हैं मेन वाइंडिंग, ठीक है, टी एफ डब्ल्यू आर। ये T F W R main winding में power supply twenty five K V आ जाएगा। तो ये T F W main winding क्या है ना, ये ऑयल में डूबा रहता है। तो ये ट्रांसफार्मर का ऑयल देखा, ये लिखा है ना, oil tank two thousand litre का एक ऑयल टैंक रहता है, उसमें डूबा हुआ रहता है। तो एक ऑयल में पावर आ जाएगा। उसके बाद क्या होगा, हमारा जो बाइक कार है उसमें तो गियर रहेगा, तो गियर से हम स्पीड इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, बट लोको में तो गियर नहीं रहे, तो इसमें कैसे पावर सप्लाई आएगा और उसको स्पीड इंक्रीज डिक्रीज करेगा। तो ये पावर को भी वो बढ़ाएगा घटाएगा, इसी से वो स्पीड इंक्रीज डिक्रीज करेगा। तो ट्रैक्शन मोटर को ज़्यादा वोल्टेज आने से वो ज़्यादा घूमेगा और स्पीड इंक्रीज होगा, कम वोल्टेज जाने से वो कम वोल्टेज लेके धीरे घूमेगा और स्पीड डिक्रीज होगा, ठीक है। तो ऐसे ही ये वाइंडिंग से थर्टी टू अलग अलग पॉइंट से टैप करके यहाँ पे ये जो जी आर है, ग्रेजुएटर बोलता है, जी आर का दो बास बार है उसके साथ कनेक्ट है रहेगा। तो अलग अलग पॉइंट में अलग अलग वोल्टेज एक ग्रेजुएटर को देगा। एक पॉइंट में जो वोल्टेज देगा, दो पॉइंट में वो उससे ज़्यादा देगा, ठीक है। इसी तरह से वो थर्टी टू टैब लेके one to thirty two tab तक स्पीड इंक्रीज कर सकता है। थर्टी टू वन जब आएगा उसका डिक्रीज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वन थ्री फाइव करके बस बार नंबर वन पे जुड़ा रहेगा। देखिए जो टू फोर थर्टी करके जो इवेंट टैब है वो बस बार नंबर टू के साथ जुड़ा है। तो ऑड नंबर वाला बस बार नंबर वन के साथ एंड इवन नंबर वाला बस बार नंबर टू के साथ जुड़ेगा, ठीक है। ग्रेजुएटर जब घूमता है, ठीक है, तो उसका जो हम लोग क्या करता है, लोगों को नॉच लेने के लिए मास्टर कंट्रोलर एम पी को ऑपरेट करता है। तो एम पी को एन से प्लस लेने से क्या होगा, एक नॉच बढ़ेगा। तो एक नॉच लेने से क्या होगा, इसको ये जो बस बार है इसके साथ कनेक्ट होगा। तो बस बार कनेक्ट होने से क्या होगा, यहाँ पे देखिए ऊपर में ये दूसरा वाला पी डी एम में देखिए, क्या है, बस बार नंबर वन है ये और ये बस बार नंबर टू है, ठीक है। तो जी आर को टैप चेंजर भी करता है। तो बस बार नंबर वन से क्या है, सी जी आर वन जुड़ा रहता है। तो यहाँ पे देखिए C G R one, C G R two, C G R three, यह क्या है ना, कैम कॉन्टेक्टर है। कॉन्टेक्टर को कैम से ऑपरेट करता है, इसीलिए इसको कैम कॉन्टेक्टर बोलता है। तो कैम कॉन्टेक्टर ये सी जी आर वन कब क्लोज होगा, सी जी are to कब क्लोज होगा, सी जी आर थ्री कब क्लोज होगा, ये देख लेते हैं, ठीक है। अब एम पी को जीरो से एन पे लेके एक नॉच ले लिया, तो एक नॉच लेने से क्या होगा, ये वन के साथ जुड़ा रहेगा, ठीक है, ये वन है तो वन में पावर सप्लाई ऐसे ऐसे जाके यहाँ से जाके सी जी आर वन क्लोज में होगा, ठीक है। सी जी आर क्लोज होने से पावर सप्लाई ऐसे जाके यहाँ से होके ऐसे जाते हुए टी एफ पी जो वाइंडिंग है ट्रांसफार्मर का प्राइमरी वाइंडिंग उसको मिल जाएगा। तो जब वन थ्री फाइव ऐसे करके ऑड नॉच आएगा तो ऑड नॉच में C G R one close में रहेगा और टी एफ पी को मिलेगा पावर सप्लाई। अब जब इवन नॉच, ठीक है, टू फोर सिक्स करके रहेगा इवन नॉच, इवन नॉच में क्या होगा, पावर सप्लाई ऐसे आएगा, C G R three close होगा एंड यहाँ से जाएगा सी जी आर टू क्लोज होगा, तो power supply T F P को मिलेगा। बट एक चीज़ देखिए, ये C G R one and C G R two and C G R three tap जब वन नॉच से टू नॉच जा रहा है तो बिटवीन में तो कुछ टाइम के लिए वो एक नॉच से डिटैच होके दूसरा नॉच में अटैच हो रहा है, तो बीच में तो कुछ टाइम लगेगा, माइनर टाइम भी तो लगेगा ना एक नॉच से और एक नॉच के जाने के लिए। तो उस नॉच में तो उसका पावर सप्लाई कट जा रहा है, तो कट जाने से क्या होगा, वो टी एफ पी प्राइमरी जो वाइंडिंग में पावर सप्लाई नहीं रहेगा, ठीक है, तो लोको तो डी एनर्जाइज हो जाएगा ना। तो कंटिन्यू पावर सप्लाई तो टी एफ पी को देना है। तो ये जो ये, ये वाला जो वन थ्री करके टू फोर ये तो फुल नॉच है, बट इन बिटवीन जो नॉच है जी are travel जब कर रहा है दोनों नॉच के बीच में, तो इन बिटवीन हाफ नॉच में तो उसका पावर सप्लाई देना है। तो जब वन से टू जा रहा है बा थ्री से फोर जा रहा है बा फोर से फाइव आ रहा है, तो वही बीच में वो पावर सप्लाई कैसे जा रहा है देखिए। तो जब मान लीजिए वन में सी जी आर वन से जा रहा है, ठीक है, वो तो कोई डाउट नहीं है। अब वन से टू जाने का टाइम टू तक अभी नहीं आया, वन से जस्ट टू के तरफ जा रहा है, तो होगा सी जी आर वन तो क्लोज रहेगा ही, but C G R two से भी पावर सप्लाई जाएगा। कैसे जाएगा, सी जी आर टू यहाँ से पावर जाएगा सी जी आर टू में आर पी जी आर होके। आर पी जी आर क्या होगा, नहीं जी आर का रेजिस्टेंस है, तो जी आर का रेजिस्टेंस का value one point six one ohm होता है और ये एक रेजिस्टेंस जो कि ना जीरो पॉइंट सिक्स सेकेंड के लिए करंट को रोक के रहता है, ठीक है, स्टैंड बाई में रहता है। तो ये C G R two close होगा तो यहाँ पे जाएगा। तो इन बिटवीन में C G R one and C G R two से पावर सप्लाई जाएगा। जब ये पावर टैब टू से टू के साथ कनेक्ट हो जाएगा तो टू के साथ कनेक्ट हो जाने से ये सी जी आर वन खुल जाएगा, सी जी आर वन खुल जाने से C G R two and C G R three से टी एफ पी हो जाएगा। तो एक बात याद रखिए, जो ऑड नॉच में सी जी आर वन से जाएगा, इन बिटवीन में C G R one and C G R two से जाएगा एंड इवन नॉच में C G R two and C G R three से जाएगा। और ये दो जो बास बार है उसके बीच में एक कांस्टेंट पावर सप्लाई भेजने के लिए एक R P G R resistance for permanent permanent resistance for graduator ये दिया रहता है। ये लगभग वन लाख ओम का होता है, ठीक है। तो ऐसे ही power supply T F P primary winding को मिल जाएगा। तो यही है फीडिंग पावर सर्किट। तो फीडिंग पावर सर्किट आज हम देख लिए। तो ऐसे रहता है, और नॉच वाला रहता है बासबार नंबर वन में एंड इवन नॉच वाला बासबार नंबर टू में। तो वही चीज़ से पेंटोग्राफ से लेके E T one, H P T, D J, Q L M, H T cable, A thirty three, A zero, main winding, ये टैब चेंजर, ग्रेजुएटर और यहाँ पे टी एफ पी जो वाइंडिंग है इस तक हो गया फीडिंग पावर सर्किट। ये जो जी आर का जो ब्लू कलर का जो कलर किया हुआ है तो ये क्या हुआ ना, ये भी ऑयल में डूबा रहता है। जो जी आर ऑयल बोलता है ना, तो जी आर ऑयल का जो टैंक रहता है वो सेवेंटी लीटर का रहता है और ये टू थाउजेंड लीटर का होता है ट्रांसफार्मर का। ये दोनों येलो कलर का ट्रांसफार्मर ऑयल में रहता है और ये जी आर वाला जी आर ऑयल में रहता है। तो जी आर जब घूमता है तब क्या होता है ना, बास बार कनेक्ट होता है और इसे अकॉर्डिंग सी जी आर भी कैम कॉन्टेक्टर घूमता है, तो C G R cam contactor close होके पावर सप्लाई ये प्राइमरी वाइंडिंग को देता है। तो आज हम लोग देख लिए जो फीडिंग पावर सर्किट में कैसे पावर सप्लाई होता है। तो इस वीडियो को आप लोग लाइक करें, वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।